नमस्कार दोस्तों, धर्म रहस्य चैनल पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। आज हम एक विशेष प्रकार के यंत्र के विषय में बात करेंगे। यह यंत्र का फायदा यह है कि इसके प्रभाव से जिन लोगों को भी छोटी-मोटी व्यापार की समस्या, नौकरी की समस्या, बीमारी हो या उनके मनोरथ रुके हुए हों, उसमें यह फायदा करता है। और यह एक ऐसा तांत्रिक हिंदू और जैन पद्धति से निर्मित यंत्र है जिसे बनाने से विभिन्न प्रकार के फायदे हमें देखने को मिलते हैं। यह एक ऐसा अद्भुत यंत्र है जिससे अवश्य ही विजय की प्राप्ति होती है, इसीलिए इसको हम महाविजय यंत्र के नाम से जानते हैं। आप लोग जानते ही होंगे कि यंत्रों के माध्यम से तंत्र को सिद्ध करने की कोशिशें पुराने समय से चली आ रही हैं। यंत्र एक प्रकार की आकृति, डिजाइन और प्रतीक होता है जो एक विधिवत तरीके से तैयार किया जाता है। कहते हैं यह एक ऐसा देवताओं का हस्ताक्षर माना जाता है जिसे वह स्वीकार करते हैं और जिसकी वजह से उनका प्रभाव, उनकी ऊर्जा उस यंत्र में अपने आप आ जाती है। यह सकारात्मक ऊर्जाओं को फैलाते हैं और नकारात्मक ऊर्जा को रोकने में पूरी तरह से मदद करते हैं। वैदिक ग्रंथों में यंत्र ज्यामितीय प्रक्रिया से निर्मित एक विशेष तरह की संरचना माने जाते हैं। यह यंत्र न्यूमेरोलॉजी, देवताओं के लिए उन्हें जागृत करने के लिए, शारीरिक शक्ति, रचनात्मक ऊर्जा बढ़ाने के लिए, आसपास के वातावरण को पवित्र करने के लिए और सभी प्रकार की ऊर्जाओं को एक स्थान पर एक विशिष्ट आकृति में स्थापित करने के लिए ही इनका प्रयोग किया जाता है। हम सभी जानते हैं कि यंत्रों में सबसे ज्यादा शक्तिशाली और शुभ श्री यंत्र को माना जाता है और यह माता ललिता अर्थात माता त्रिपुर सुंदरी का प्रतिनिधित्व करता है।
यंत्रों को आप ऐसे समझ सकते हैं कि यह एक ऐसे प्रतीक हैं जो हर धर्म में माने जाते हैं, जैसे कि ओम या स्वस्तिक या फिर त्रिशूल हिंदू धर्म का, क्रॉस जिसे प्लस का चिन्ह भी कहते हैं ईसाई धर्म का, चंद्रमा और क्रिसेंट ये इस्लाम धर्म का। तो ये जितनी भी चीजें हैं वह प्रतीक के रूप में हम देखते हैं। यह यंत्र लकड़ी, रत्न, धातु, पृथ्वी पर एक विशेष प्रकार की आवृत्ति, बनावट इत्यादि में माने जा सकते हैं। और कहते हैं कि भगवान का शिवलिंग सबसे बड़ा और ऊर्जा में प्रतीक है, सबसे बड़ा एक यंत्र है जिसे हम शिवलिंग के रूप में जानते हैं। और कहीं भी, चाहे वो छोटा सा शिवलिंग हो या फिर बृहद और बड़े आकार का शिवलिंग हो, तीव्र ऊर्जा उत्पन्न करता है। और यह एक ऐसा यंत्र है जो उस परमेश्वर शिव की उपस्थिति को पृथ्वी पर दर्शाता है। तो आप इससे समझ चुके होंगे कि ये सारी जितने भी प्रतीक हैं यह यंत्र से ही संबंधित माने जाते हैं। मंत्रों से हम जानते हैं ऊर्जा बनाई जाती है और अगर सामने आपके यंत्र हो तो मंत्रों की ऊर्जा और भी तेजी से कार्य करने लगती है और ऐसा कंपन उत्पन्न करती है जिसे संसार की शक्तियां, खासतौर से बनाया गया वह यंत्र जिस भी देवी या देवता को समर्पित होता है, उसकी ऊर्जा प्राप्त करता है। देखिए, कुछ यंत्रों के संबंध में हम पहले जानते हैं, क्योंकि इस यंत्र से पहले यंत्रों की विशेषताओं को भी समझना आवश्यक होता है। जब हम यंत्र को बिंदु के रूप में देखते हैं तो यह ऊर्जा को एकाग्रता और ब्रह्मांडीय विकिरण के रूप में सभी बलों का एक साथ संयोजन के रूप में जानते हैं। अगर तिकोनी आकृति बनी है तो यह दिव्य और महाशक्ति स्त्री ऊर्जा का प्रतिनिधित्व करती है। इसलिए ज्यादातर देवी के जितने भी यंत्र होते हैं उसमें आपको त्रिकोण अवश्य ही देखने को मिलता है।
और जो शतकोणा, जिसे हम स्टार की आकृति भी कहते हैं, उससे बना हुआ यंत्र जो होता है वह शिव ऊर्जा और शक्ति ऊर्जा यानी पुरुष और स्त्री दोनों की एक साथ मिलन शक्ति और सामर्थ्य को दिखाया जाता है। चक्र के रूप में आप देखते हैं तो यह पांचों मूलभूत तत्वों का में वायु तत्व का प्रतिनिधित्व करता दिखाई पड़ता है। एक वर्गाकार स्थिति व्यवस्थित शक्तियों के रूप में पृथ्वी तत्व को प्रतिनिधित्व करती है और पद्म के रूप में जो भी हम कमल की स्वरूप को देखते हैं, यह एक सर्वोच्च यंत्र माना जाता है जो कि आसन है किसी भी शक्ति का। सभी देवी देवताओं का मूल आसन यह पद्म माना जाता है, यानी कमल और कमल से बनी हुई आकृति यानी कि यंत्र। जब हम कोई भी यंत्र स्थापित करते हैं तो उसे फिर ध्यान पूर्वक देखकर उसको समझते हुए उस पर मंत्र का जाप किया जाता है तो मन की चंचलता समाप्त होती है। यह एक ऐसी खिड़की है जिससे आप उस दैवीय ऊर्जा को अपने पास बुलाते हैं। यंत्र आखिर काम कैसे करते हैं? यंत्र आपके दिमाग के माध्यम से वह आकृति ब्रह्मांड में ऊर्जा रूप में पहुंचती है और यह फिर उसी शक्ति और उसी सामर्थ्य वाली शक्ति देवी देवता और उस ऊर्जा को खींचकर उसी यंत्र पर वापस लेकर आती है और उसका प्रभाव फिर देखने को मिलता है। यह ठीक वैसे ही है जैसे कि सूरज के सामने खड़े होने पर सूरज की गर्मी इंसान को अवश्य ही महसूस होती है। हालांकि सूर्य अपनी जगह पर स्थिर है, किंतु उसकी ऊर्जा और प्रकाश आप ग्रहण कर लेते हैं। यंत्र भी वैसा ही कार्य करते हैं, यानी उस देवी या देवता की जो शक्ति होती है उस यंत्र के माध्यम से आप तक पहुंच जाती है। देवताओं में आप भगवान गणेश, शिव, हनुमान, दुर्गा, लक्ष्मी, विष्णु, महाविद्या जितने भी स्वरूप हैं उन सभी के यंत्रों को देखते हैं।
ज्योतिष के महत्व में देखें तो नवग्रहों के यंत्र, काल सर्प यंत्र, नक्षत्र यंत्र इत्यादि देखने को मिलते हैं। वास्तु के रूप में देखते हैं तो यह भूमि से संबंधित विशेष रूप से जाने जाते हैं, जिसमें वास्तु यंत्र, भूमि यंत्र और इसी तरह के अन्य यंत्र होते हैं। न्यूमेरिकल यानी कि संख्याओं के संयोजन से बने गए यंत्र जो होते हैं उनमें आप उदाहरण स्वरूप कुबेर यंत्र, रोग निवारण यंत्र, बीसा यंत्र, महाविजय यंत्र इत्यादि अन्य प्रकार के यंत्रों को देखते हैं। और उद्देश्यपूर्ण यंत्र भी होते हैं जिनका एक विशेष उद्देश्य होता है, जैसे कि शीघ्र विवाह करने के लिए यंत्र, संतान गोपाल यानी संतान की प्राप्ति के लिए यंत्र, वशीकरण और आकर्षण के लिए यंत्र इत्यादि। तो इस प्रकार से हम इन यंत्रों के अलग-अलग उद्देश्यों को देखते हैं। इसके अलावा अब जितना भी यंत्र शुद्ध धातु से निर्मित होगा उसका प्रभाव भी उतना ही ज्यादा माना जाता है। यानी कि अगर कोई सोने पर यंत्र का निर्माण करता है उसका प्रभाव सबसे ज्यादा होगा, फिर चांदी, फिर कॉपर, फिर भोजपत्र और फिर चित्र के रूप में वर्णित। तो इससे भी पता चलता है कि उसकी ऊर्जा कितनी अधिक हमें प्राप्त हो पा रही है। यंत्र को सही दिशा में सही ढंग से रखना चाहिए और अपने आवास यानी रहने के स्थान के उत्तर पूर्व हिस्से में इसे सबसे ज्यादा अच्छा माना जाता है। इसके अलावा अगर आपके नॉर्थ ईस्ट की जगह सुविधाजनक नहीं है तो आप इसे किसी डेस्क पर, किसी दीवार पर भी रख सकते हैं। और अपने मंदिर में तो इसे स्थापित करने से फायदे ही होते हैं। जब भी आप अगर इस बात से डरते हैं कि आपकी दुर्घटनाएं हो सकती हैं आपके साथ, तो फिर उसे अपने वाहनों पर या फिर ऐसी जगहों पर स्थापित करें जहां से आपको ज्यादा खतरा महसूस होता है। तो यह विभिन्न प्रकार हैं जिनके माध्यम से हम यंत्रों को देख पाते हैं और उनका उपयोग कर पाते हैं। तो इस महाविजय यंत्र को हम हिंदू और जैन पद्धति से मिलकर तैयार किया गया यंत्र कहते हैं और यह एक आजमाया हुआ प्रभावी यंत्र माना जाता है। इसके प्रभाव से या इसे अगर हम पहले बाजू में पहने तो इसका फायदा यह है, इससे भूत प्रेत नष्ट होते हैं और जिनके ऊपर भी भूत प्रेत इत्यादि की बाधा है उनके हाथ में इन्हें बांधना चाहिए। जिनको भी व्यापारिक समस्या है वह अपने व्यापारिक स्थान पर इसे स्थापित करें तो उन्हें व्यापार में फायदा देखने को मिलता है। जिनकी भी नौकरी नहीं लग रही है तो वह इसे अपने कार्य के स्थान पर, जहां पर भी वह कार्य करते हैं या जिस हेतु नौकरी चाहते हैं उसी स्थान पर स्थापित करना चाहिए। जिनके भी बीमारी हो उनकी छाती में इसे धारण करवाना चाहिए। और जिन्हें भी अपने मनोरथों को पूर्ण करना हो तो वह अपने मंदिर में किसी स्थान पर इसे स्थापित करें और पूजा से पहले और पूजा के बाद अवश्य ही इसका दर्शन करें तो मनोरथ पूर्ण होने लगते हैं। इस यंत्र को आप किसी भी स्याही से शुभ मुहूर्त सिद्ध योगों में लिख सकते हैं और स्थापित कर सकते हैं। यह हर प्रकार से कार्य करता है। तो जैसा कि आप इस चित्र के माध्यम से इस महाविजय यंत्र को देख पा रहे हैं, बिल्कुल ऐसा ही आपको बनाना है। इसमें ध्यान देने वाली बात यह है, जहां लिखा है व्यक्ति का नाम अथवा पीड़ित का नाम, वहां पर अपना नाम लिख लेना चाहिए। अगर कोई विशेष समस्या या परेशानी है तो, ताकि आपके ऊपर से वह समस्याएं हट सकें। तो यह एक विवरण था महाविजय यंत्र का। अगर आज का वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। आपका दिन मंगलमय हो। धन्यवाद।